हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बाक टो आर चानल सेने टास्टेक अमिता बिग बॉस के घर में हर दिन कोई न कोई हंगामा होता रहता है जहां इस बार सुनाली फोगाट ने कह दी है एक ऐसी बात जिसको सुन कर हर कोई शौक रहे गया है चलिए जानते हैं पूरा माज़रा क्या है बिग बॉस ने मकस अक्रामती के दिन घरवालों को करने को दिया एक नया टास्क जहां सारे घरवालों को अपने अपने नाम की पतंग उड़ानी थी और जिसकी पतंग कटेगी वो इस गेम से बाहर हो जाएगा जिसके बाद सुनाली फोकाट की पतंग कर जाती है जिसके बाद अर्शी सुनाली के पास जाकर कहती है कि उसकी पतंग रुबीना दिलायक ने काटी है जिसको सुनकर सुनाली आग बबूला हो जाती है और कह देती है कि जिसने भी उसकी पतंग काटी है वो एच्छ है जिसको सुनकर घरवाले शौक्ड हो जाते हैं और खबरों की माने तो रुबीना सुनाली को ये कहते हुए आई नजर कि अगर आपकी बेटी यहां होती तो क्या आप उसके लिए भी यही वर्ड यूस करती जिसको सुनकर सुनाली रुबीना का जगड़ा हाता पाई में बदल जाता है जहां रुबीना को अभिना तो सुना खाने उन्हें वीकेंड पर इग्नॉर किया था जिसके बाद लाइम लाइट में आने के लिए सुनाली कभी एली तो कभी निकी तो कभी रुबीना पर कर रही है अपना वार विल आपकी क्या रहा है सुनाली का ये सब करना उसको इस बार की एविक्षन से बचा पाएगा य नहीं प्लीज कॉमेंट करके बताएगा तिल देन स्टे टूने और सब्सक्राइब आर चानल थांक यू